तो वहीं अकोला में GST चोरी को लेकर GST विभाग अब सतर्क हो गया है इसी कड़ी में शिकायत के अधार पर अकोला से एक कंटेनर को GST विभाग ने अपने कबजे में लेते हुए जलगाओ से ले गए माल की जब चेकिंग की तो इसमें बिना इन्वाइस के माल कुछ हद तक पाया गया इसके बाद छे वियापावियों पर GST विभाग ने काव्यावाई करते हुए एक लाग बीस हजार रुपए का दंड वसूला अकोला से शुहाइद इकबार की रिपोर्ट डूक किराना मार्केट अकोला में जब हमारे राज्यकर वस्तुवा सेवा करके अधिग इनवाईसेस, GST के इनवाईसेस यह पाल्टी है उनके साथ में EV बील नहीं है उस आधार पर ट्रक को GST अपिस अपकोला में लाया गया और पुरे बिलों की और माल की जब चान्नी की गई तो छे व्यापारियों की इनवाईसेस हमारे को पाल्टी मिले तो उसके आधार पर कारवाई की गई 6 व्यापारियों के उपर और उनके पास से 1,30,564 रुपे की टैक्स और पेनाल्टी की स्वरुप में वसुली की